नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं KhabarToday, मैं आपके साथ मुकुल उपाध्याय। प्रियंका चोपड़ा इन दिनों अपने मेमोयर Unfinished को लेकर चर्चाओं में हैं, जो 9 फरवरी को लॉन्च हुई। इस किताब में उन्होंने अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़े कई खुलासे किए हैं। इनमें से एक किस्सा उस बड़े डायरेक्टर प्रोड्यूसर के बारे में भी है जिससे वह सबसे पहले मिली थी। उसने उन्हें Breast समेत शरीर के 3 अंगों की Surgery कराने की सलाह दी थी। प्रियंका के मुताबिक यह घटना तब की है जब साल 2000 में मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने के बाद वह एक्टिंग की दुनिया में कदम रख रही थी। एक्ट्रेस ने लिखा है, कुछ मिनट की छोटी सी बातचीत के बाद उस प्रोड्यूसर ने मुझे खड़े होने और घूमने के लिए कहा। मैंने ऐसा ही किया। उसने मुझे देर तक घूरा और सलाह दी कि मुझे अपने Breast, जबड़े और Butt की Surgery करानी चाहिए। अगर मुझे एक्ट्रेस बनना है तो मुझे अपना प्रोपोर्शन फिक्स करना होगा। उसने ये भी कहा कि वो लॉस एंजलिस के एक अच्छे डॉक्टर को जानता है और मुझे वहां भेज सकता है। उस वक्त जो मेरा मैनेजर था उसने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई। बाद में मैंने अपने उस मैनेजर से भी रास्ता अलग कर लिया। अब सवाल यह है कि प्रियंका ने पहले कभी इस बारे में बात क्यों नहीं की। इसकी वजह उन्होंने एक मैगजीन को दिए इंटरव्यू में बताई। प्रियंका के मुताबिक वह मनोरंजन के बिजनेस में है, जहां मजबूत होने की बहुत ज़रूरत है। अगर कोई आर्टिस्ट कमज़ोर पड़ जाता है तो लोग उसे नीचा दिखाने लगते हैं। प्रियंका के मुताबिक उन्होंने कभी खुद को नीचे गिरने नहीं दिया। वह उन सभी बातों को नज़रअंदाज कर अपना काम करती रहीं जिनसे वे परेशान हो चुकी थीं या बाहर निकल चुकी थीं। प्रियंका ने बताया कि उनकी किताब Unfinished किसी तरह की सफाई नहीं देती, जिसे उन्होंने अपने ही नज़रिए से देखा है। प्रियंका का ये दर्द सिर्फ इस किताब ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर भी झलक गया। सोशल मीडिया पर उन्होंने एक ऑडियो नोट भी शेयर किया है। इसमें वे कह रही हैं, मेरा करियर एक ऐसा करियर है जो मेरे शारीरिक बनावट पर ज़्यादा आधारित है। ऐसा लगा था जैसे ये शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो गया था। मुझे लगा जैसे स्वर्ग का दरवाज़ा खोल दिया गया और फिर मेरे चेहरे पर पटक दिया गया हो, और इससे मुझे काफ़ी तकलीफ हुई थी। बहरहाल हर कोई इससे वाकिफ़ है कि बॉलीवुड में जब भी कोई नया कदम रखता है तो उसे किस नज़रिए से देखा जाता है। ख़ासतौर पर अभिनेत्रियों के साथ, और समय-समय पर कई हस्तियों की ओर से इसका खुलासा भी किया गया है जो बॉलीवुड के काले सच को बयां करते हैं। तो दोस्तों, प्रियंका चोपड़ा के इस चौंकाने वाले खुलासे पर आपकी क्या राय है, हमें ज़रूर लिखें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।